हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
भीनमाल में रफ्तार पकड़ रहा narmada neer का आंदोलन। पेयजल संकट का सामना कर रहे भीनमाल शहर सहित विधानसभा क्षेत्र के बंदिशों द्वारा गत 16 अगस्त से स्थानीय एसडीएम कार्यालय के समक्ष चल रहा बेमियादी धरना प्रदर्शन और पीएम सीएम के नाम संचालित हस्ताक्षर अभियान दिनों दिन जोर पकड़ता जा रहा है। यदि सरकार, प्रशासन व क्षेत्रीय जनप्रतिनिधियों द्वारा समस्या का समाधान नहीं किया गया तो लोकतांत्रिक व्यवस्था के तहत संचालित आंदोलन बड़ा रूप धारण कर सकता है। ऐसी स्थिति में कानून व्यवस्था बनाए रखना पुलिस प्रशासन के लिए चुनौती बन सकता है। आंदोलन के तहत गुरुवार को भरूडी, देलवाड़ा व मुंथला काबा गांव की सैकड़ों महिलाओं ने लंबी रैली निकालकर एसडीएम कार्यालय के समक्ष धरना प्रदर्शन कर आक्रोश प्रकट किया। शुक्रवार को ट्रैक्टर यूनियन भीनमाल द्वारा शहर में रैली निकालकर आक्रोश जताया गया। इसके बाद पीएम व सीएम के नाम उपखंड अधिकारी जवाहरराम चौधरी को ज्ञापन सौंपा गया। भीनमाल शहर सहित विधानसभा क्षेत्र के करीब 300 गांव व करीब 1100 ढाणियों में नर्मदा का पानी उपलब्ध करवाने के लिए वर्ष 2008 में राज्य सरकार द्वारा तैयार नर्मदा परियोजना ER प्रोजेक्ट का कार्य शीघ्र पूर्ण करवाकर पेयजल संकट से निजात दिलाने की मांग की है। ज्ञापन में बताया गया कि उक्त योजना वर्ष 2013 में स्वीकृत कर बजट भी आवंटन किया गया था। उक्त योजना का पानी वर्ष 2016 में उपलब्ध करवाना प्रस्तावित था, लेकिन राजनीतिक व प्रशासनिक उदासीनता की वजह से 2016 तक मात्र 50 से 60% ही कार्य पूर्ण हो पाया है। यदि कार्य की यही रफ्तार रही तो आगामी विधानसभा चुनाव के बाद ही कार्य की गति पकड़ पाएगा। ऐसे हालात में 2025 तक narmada neer के लिए इंतजार करना पड़ सकता है। आंदोलन को लेकर शहरवासियों द्वारा गठित narmada neer संघर्ष समिति आंदोलन को लोकतांत्रिक व्यवस्था के तहत आगे बढ़ रहा है, लेकिन धरना प्रदर्शन को करीब 20 दिन गुजर जाने के बावजूद राज्य सरकार, जिला प्रशासन व क्षेत्र जनप्रतिनिधियों द्वारा आंदोलन को गंभीरता से नहीं लेने की वजह से narmada neer संघर्ष समिति के कार्यकर्ताओं में भारी आक्रोश है। समिति द्वारा आंदोलन को तेज करने व भीनमाल शहरवासियों व ग्रामीणों का सहयोग लेने के लिए रणनीति तैयार हो रही है। जागरूक टीवी की भीनमाल से पर्वत सिंह राव की रिपोर्ट।